हई है वालो गूद्मानिंग एब्योंन वर्यों वाइव यू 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 यहाज रहा है यह बायो शावर्ट लोग का एप्लिकेशन है धूसरा है एंप्टीर सरकुटल लो वैल अब तक हम पड़ते आ रहे हैं concept of magnetic field or instant experiment then bio savert law then magnetic field magnetic field produced by a circular loop यहां पर magnetic field produced by axis of loop axis में क्या कितनी magnetic field produce होगी तो पढ़ेंगे उसके बारे में now magnetic field at a point on the axis of the loop axis means यह जो z axis आप देख रहे हैं उस पर यह ओ एक्स एक्सिस जो नीचे आप देख रहे हैं होरिजॉंटल में दिस इस जा वी हैव टू डिटर्माइन ओके सो कंसीडर अ सर्क्लर लूप एक सर्क्लर लेते हैं जिसकी एक रेडियस ए है ओके माल लेते एक रेडियस ए है सैंटर जीस का ओ है एंड करेंट आई करेंट करिंग इंदर तर गितना फ्लो कर रहा है जोंकि फिगर मां शो कर रहा है दर प्लेयन ओफ लूप वह yz है यानि एक य सट आप hij जी एक्सेंन रेकी एक्सेंट्बूट में लाकिरhat यह और बीपर पर कर रहा न प्लेन इस परप्रेंटलीब टुद प्लेन ऑफ ट पेपर जो एक्सवाई सुरी वाइजट जो प्लेन है वो पेपर के प्रपेंटुकलर है हाला कि इसमें सवंझ में नहीं आएगा फिर भी मैंजिन करके देखिए जैक्सेड है और यह आप तो मिच्छली परपंडिकुल रहा है किसके पेपर के यानि एक सेक्सिस के नौ वाइल दा एक्सिस आफ दा लूप और एक्सिस आफ दा लूप के भी यह जो ओ एक्स है मींस अगर हम देखना चाहें इसमें ओ एक्स कहां रप्रेजेंट करेगी दैन ओ एक्स विल रप लूप यह जिसका की दिस्टेंस से एक्स फॉमिट रूप के सेंटर विर दा मैंगिनेटिक फिल्ड फिल्ड डिटर्माइंट करनी है so consider an infinitely small length उपर देखिए AB जिसकी की length DL है जिसमें last मैं भी किया था हमने बायो सावर लोब में of the loop join the point P P point से A को join कर देंगे to the middle of the C और same Z से भी P को join कर देंगे of the current element AB suppose that CP is goes to R और C और P का जो distance वो R है obviously angle BCP देखिए angle BCP और angle ACP angle ACP is 90 degree जो उपर shown है नाई अब आते हैं now according to bio-savart law ये थोड़ा कट गया है लेकिन आप लिख लीजेगा according to bio-savart law the magnetic field due to the current element AB जो magnetic field AB से produce होती है छोटा small element at point P P point पर क्या होगी DB is equals to me not 4 pi into IDL cross R vector upon R square where IDL क्या है I into AB AB क्या है length of the small conductor which is DL is a vector in the direction of flow of current जो हमें मालम है कि जिसकी direction क्या होगी current जिस direction में current flow को रहा है उसी direction में AB की आई और AB की डिरेक्शन होगी AB and R vector is a unit vector AB जो length है और R is a unit vector जो इसके की magnitude 1 है along CP अब CP देख लिजे के उपर वाला CP ओके the magnitude field जो magnitude field है DB due to the small current conductor जो में अडिक field AB is produced है at a point P P पर represented by the vector PL वो किसे रप्रेजन करने है PL से उपर देखिए right hand side में PL आपको show कर रहा है now as a angle ideal and R is 90 degree जो ideal angle है और R की बीच पर जो एंगल बना रहा वो 90 degree है then the magnitude of the DB is given by कितना हो जाएगा DB is equals to 4 mu naught upon 4 pi into ideal R square ओके यहां तक समझने आगे now इसी means slide में second last point let consider the small element a dash b dash a dash और b dash हम कोई element consider करते हैं जिसका की length है dl located at just opposite to the element a b so so a b की just नीचे z में जिसका की length sorry a dash b dash माल लीजे okay so due to the current a dash b dash has a magnitude as same that of due to current element a b यहनि जो उपर वाला a b element है वो a dash b dash जैसे ही magnetic field produce करेगा दस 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 दर डिरेक्शन वेक्टर पी एम पी एम देगी कहा है पी एम नीचे है पी और एम राइट हैं जाइड में तो डी बी जोगस टू मॉट डी बी जोगस तू मॉट डी बी लूट अब आगे बढ़ते हैं भूथ डी बी एडी और डी बीकेन बी रिल्लव इंटो टू मीच्डी परपंड्रुक्रा ब्रक्रीज में तो उपर वाला और मिचाए वाला दोंों इक डी बी आपस भी हम रेजॉल обще आपस में कि दा कंपोनेंट्स ओप दा मैंगेडिक फिल द्यू टू करेंट अलमेंट्स ए बी एंड एड़ेश बीड़ेश अलॉंग जड़ेश यानि एक्सिस की किसके सब्सक्राइब एक्सिस का कैंसल इच अधर या पसमें कैंसल आउट इच अधर हो जाएंगे क्यों एज एक्वाल म कंडूक्टर से जिसका कि सरकंफेंस है लूप का देरफोर ड्यू टो वैरियस अलिमेंट्स एलिमेंट्स करेंट्स अलिमेंट्स अलिए ओपर नाओ एक सों एंगल OPC इस विश्ट्वेंगल OPC डैश ओपीसी डैश विश्ट्वेंग टीटा माली जे एंड एंगल ZPL और ढ़ेंगल Z-डैश पी एम इस विश्ट्वेंगे सोठीटर नली क्योंकि सर्कुल इंटेग्रेशन लेना में वह जाएगा DB-sin थीटा जो कि इंटेग्रेशन सर्कुल इंटीटीटर पाई ड्ल सायन थीटा क्योंकि थीटा एंगल बीच में है अपन आर स्कूर नौ इन फॉर पाई अपन आई स्कूर साइन थीटा यह गॉंस्टेंट है और दी DL 2 pi A, then यह आ जाएगा, mu0 4 pi, into 2 pi I A upon R square sin theta, then B is equals to mu0 upon 4 pi I upon R square sin theta into 2 pi A, then यह resolve क्या जाएगा, mu0 upon 4 pi into 2 pi A upon R square sin theta, then theta is equals to A upon R, then theta क्या है, length of the arc, r upon radius, यह formula है, now again, B is equals to mu0 4 pi into 2 pi A upon R kỳ power x into A into R, यहाँ A to R क्या जाएगा, theta आ जाएगा, A, यहाँ theta क्या है, यहाँ, sin theta की जाएगा, put कर देंगे, now तो उसकी value हो जाएगी, mu0 upon 4 pi, 2 pi I A kỳ power x upon R, then यह इसकी overall निकलती है, mu0 upon 4 pi, 2 pi I square upon A square plus A x square का 3 की power 2, then B is equals to mu0 upon 4 pi into 2 pi N, अगर N turns है उसके लिए, I A square upon A square plus x square की power 3 by 2, okay, now special cases में क्या होगा, magnetic field at the center of the loop, center पर क्या हो जाएगा, B is equals to mu0 upon 4 pi into 2 pi L upon A, which is equals to, अगर N turns है, तो B is equals to mu0 upon 4 pi into 2 pi N A, अगर N turns है, when the observation point lies far away from the center of the loop, अगर कोई observation point center से बहुत जादा दूर है, उसके लिए क्या है, तो B is equals to mu0 4 pi into 2 pi I A square upon x square and B is equals to 4 pi mu0 4 pi into 2 I A upon 2 की power cube, similarly for loop N, N loop के लिए, तो B is equals to mu0 4 pi into 2 pi N I A square upon x cube, which is equals to mu0 upon 4 pi into N I A upon x cube, आई हो पिया, आपको सौन्मे आ गया होगा, practice कीजे, आ जाएगा, now, Ampere Circular Law, क्या बताएगा, it states that line integral of magnetic field, magnetic field को integral कर दीजे, line integral of magnetic field, यानि, integration of B, B, यानि magnetic field B, around any closed path, कोई closed path है, और circular path, equal to, वो किसके क्वल है, mu0 यानि absolute permittivity of free space, mu0 times to the total current, mathematically इसको कैसर प्रेजेंट करेंगे, integration of B.DL into mu0 I, to prove Ampere Circular Law for circular loop, circular loop के रिए Ampere Circular Law के आएगा, एक यह plane of paper है, यह circular loop है, है न, सो देखते हैं, consider a long state conductor, जिसकी की length है, x, y, such that a current I flow, जिसमें I flow हो कर रहा है, through it, from the end x to y, कहां से x से y की तरफ, flow through it from the end to x and y, x to y, due to flow of current, through the conductor, यानि, current की वेज़े से, conductor में current की वेज़े से, magnetic field will produce around it, एक magnetic field produce होगी, now consider a circular path of a radius R, अब एक circular path, consider कर लेंगी, जिसकी की radius कर वोगी R, such that current carrying conductor, passes through its center, यानि, जो current carrying conductor हो, कहां से pass होगा, center से pass होगा, ठीक है, circular loop के, कौन conductor हो, let PQ, PQ न ज़रार आपको, P और Q, यानि small element है, DL, B small element of circular path, and BB strength of the magnetic field, जो के पहले से ही, हम करते हा रहे हैं, at a point P, is along tangent, कहें, tangent में मनाएगा, obviously, the vector B and DL, are along the same direction, और जो vector B है, और DL है, वो same direction होंगे, hence, line integral of magnetic field, over the closed circular path, यानि, line integral of magnetic field, of the small closed interval path, वो क्या होगा, B dot DL is equals to, integration of B dot DL, cos 0, यानि, B और DL की बीच में, जो angle 0 है, क्योंकि, same direction में है, यहां पर 0, cos 0 हो जाएगा, और क्योंकि, horizontal component में है, तो cos component आता है, तो यह आजाएगा, B dot DL, then, the magnetic, of, then magnitude of magnetic field, due to the current carrying conductor, state conductor, magnitude of magnetic field क्या होगा, किसकी विज़ा से, state conductor की विज़ा से, at a point P, P पर, वो होगा, B is equals to, mu not upon 4 pi, into 2i upon R, जो कि हम, देखते हारें, यह magnitude है, किसका स, magnetic field produced by, current carrying conductor, state carrying conductor, जो जैसके क्या की, dimension state है, now, in fact, the magnitude of the magnetic field is same, और, जो magnitude है, magnetic field की, वो भी same है, for all the points on the circular path, यहनी, circular path तरेक point पर, जो magnetic field होगी, वो same होगी, ओके, और, यह हो जाएगा, substituting for B, equation, integration B dot DL, is equals to, mu not upon 4 pi, into 2i upon R, DL, यह बहार निकल जाएंगे, mu not upon 4 pi, 2i upon R, DL, आर, DL क्या है, circumference of the circle, पुट कर देंगे value, तो B dot DL is equals to, mu not 4 pi, यह cancel out हो जाएगा, अपस में, और यह आजाएगा, integration of B dot DL is equals to, mu not I, it proves, ampere circular law, जो कि, एक, प्रूफ करता है, circular law, ampere circular law, now, it may be noted that, यह note किया जाएगा है, that magnetic field of, magnitude of magnetic field, at a point on the circular path, changes, with changes in radius, जैसे जैसे हम, radius को change करेंगे, जो magnitude of the magnetic field, वो change होता जाएगा, but the line integral of B, over any closed path, लेकिन जो, line है, magnetic field की, over a closed path, will be independent of the radius, यानि, magnetic lines, वो independent, radius पर dependent नहीं, वो एक्कोल टू मी नॉट टाइम्स रहेगा, through the current, carrying conductor, यानि, यानि, यानि लवाई, B.DL is goes to, always, मी नॉट टाइम्स अन्टू आई, ओके, लाओ इसका second, प्रूब है, वो क्या है, circular loop, ये आर्बिट, एम्परियर सर्कुलर लॉव, फोर एनि आर्बिटरी पाथ, यानि किसी पाथ के लिए, शर्कुलर ना हो के, क्योई अलग लग डमेंशन हो, तो इसके लिए क्या है, ये देखें आप, एक plane of paper में, ये आर्बिटरी पाथ है, जिसका कि डिफेर्ट डिफेर्ट अलिमेंट है, पाथ को डिफेर्ट ना है, इन्टो लाज नंबर ऑफ सेग्मेंट में काट दिया, तो A, B is equals to DL1 होगा, B, C is equals to DL2 and C, D is equals to DL3 Suppose that these segments A, B, B, C, C, D are small माली जी कि A, B, B, C, C, D ये small है तो इनका जो आर्क आजाएगा, angle of arc D theta 1 is equals to DL1 over R1 D theta 2 is equals to DL2 upon R2 और D theta 3 is equals to DL3 upon R3 माले में आपको ये angle of arc का formula है Now suppose that these segments of a small length ये जो इनके जो एंगल है D theta 1, D theta 2, D theta 3 at the point of O ये O ओपा जाते हैं तो फ्रू विच the conductor pass जहां से conductor pass हो रहा है तो D theta 1 plus D theta 2 plus D theta 3 वो क्या हो जाएगा? 2 पाई हो जाएगा यानि circumference of the circle हो जाएगा Suppose that all the segments A, B, B, C, C, D are small circle arc सब small circle arc में आ रहे हैं और जिनकी radia ही क्या है? R1, R2 और R3 respectively Then D theta 1, DL upon R1 D theta 2, DL2 upon R2 and D theta 3, DL3 upon R3 जैसे कर रहे थे If B1, B2, B3 are the strength of the B along DL, 1, DL2 and DL3 Then the line of integral of along B यानि छोटी-छोटे small elements की जो छोटी-छोटी magnetic field strength है B1, B2, B3 जो कि B के long है So, the arbitrary cross path can be expressed as जो arbitrary cross path है वो कैसे express कर रहेंगे? Line of integral of B.DL is equals to B1.DL plus B2.DL plus B3.DL3 अब निकाल लेंगे B1, DL1 plus B2, DL2 plus B3, DL3 Now, B1 is equals to कितना हो जाएगा? B0 upon 4 pi 2i upon R1 B2 is कितना हो जाएगा? B0 upon 4 pi 2i upon R2 B0 upon 4 pi 2i upon R3 Now, यह हो जाएगा हमारा B.DL is equals to B0 upon 4 pi 2i upon R1 DL1 plus B0 upon 4 pi 2i upon R2 DL2 plus B0 upon 4 pi 2i upon R3 DL3 Now, overall submission करेंगे तो यह हो जाएगा B0 upon 4 pi 2i भाह निकल जाएगा DL1 upon R1 plus DL2 upon R2 plus DL3 upon R3 Using this equation Integral multiple of B.DL is equals to Mu0 upon 4 pi into 2i xk equal to θ1 plus θ2 Dθ2 plus Dθ3 Okay? So, this is the representation of Ampere Circular Law for an arbitrary path So, thank you very much